Hello friends, once again very welcome to modern study club, जहां पे आपकी मिनी से माइक्रो प्रॉब्लम्स तक का सोल्यूशन दिया जाता है।
जैसा कि आप सभी को पता होगा, कोविड के चलते सभी की पढ़ाई ऑनलाइन है और आपको अपने assignments pdf फॉर्मेट में ही सबमिट करने होते हैं और मोस्ट ऑफ द बच्चे उसमें कुछ गलतियां कर देते हैं जो वो चाहते हुए भी ठीक नहीं कर पाते हैं, जिससे कि उनको पूरा pdf फिर से बनाना पड़ता है। एम एस वर्ड में pdf एडिट हो जाता है, बट अगर हम बात करें projects की या कुछ ऐसे assignments जिसमें आपने फ़ोटोज़ वगैरह लगाई हैं तो एम एस वर्ड उनको डिस्टॉर्ट कर देता है, उसमें pdf उतने अच्छे से एडिट नहीं होते। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक ऐसी वेबसाइट जिसकी मदद से आप pdf को जैसा चाहे वैसा एडिट कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखते हैं क्या है वो वेबसाइट।
तो अभी हम आ गए हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको एक pdf खुला हुआ दिख रहा होगा। इसको हम एज अ सैम्पल यूज़ करेंगे और एडिट करके आपको दिखाएंगे कि कैसे कर सकते हैं। इसमें आप name of the student, division, roll number, सारी फील्ड्स खाली देख पा रहे होंगे। हम ये सब चीज़ें एडिट करेंगे। यहाँ पे आपको ऑब्जर्वेशन टेबल खाली दिख रहा होगा, वो एडिट करेंगे। इसी तरह आप भी अपने pdf में कोई भी इंफॉर्मेशन एडिट कर सकते हैं। तो चलिए वेबसाइट पे चलते हैं और देखते हैं कैसे करना है। ये आ गए हम वेबसाइट पे। वेबसाइट का इंटरफेस कुछ ऐसा दिखेगा। इसमें बहुत सारे बहुत सारे फीचर्स हैं और हर एक फ़ीचर को एक वीडियो में एक्सप्लेन करना तो पॉसिबल नहीं है। बट ये जो आपको ये छः फीचर्स दिख रहे हैं, ये मोस्ट ऑफ द टाइम आपको यूज़ होते हैं, जिनमें से आज हम एडिट का और OCR दो चीज़ों का tutorial देखेंगे। एडिट में तो आप वही pdf में देखिए, टेक्स्ट, फाइल, लिंक जो एडिट करना है आप कर सकते हैं। और OCR अगर आपको नहीं पता हो तो बता दें, अभी ऑनलाइन स्टडीज़ के टाइम पे आप मोस्ट ऑफ द टाइम आपको बुक नहीं मिलती होगी, तो आप बुक को ऑनलाइन डाउनलोड करते हैं pdf फॉर्म में, और जनरली वो बुक स्कैंड होती हैं। तो अगर आपको कोई कीवर्ड सर्च करना है तो आप उस बुक में नहीं कर पाते। तो OCR का फ़ीचर उसी चीज़ के लिए बहुत हेल्पफुल है। OCR एक स्कैंड कॉपी को भी एक SEARCHABLE PDF के फॉर्म में कन्वर्ट करता है। आप टेंशन मत लीजिए, हम आपको इसका भी tutorial देंगे। पहले एडिट करके देखते हैं। ये हम आगे एडिट पे, यहाँ पे ये आपसे आपकी pdf फाइल अपलोड करने बोलेगा, तो हम वही वाली फ़ाइल अपलोड कर देते हैं जिसे हमें एडिट करना है। डॉक्यूमेंट्स, tutorial, ओपन। तो यहाँ पे हमने ये वाली फ़ाइल ओपन कर ली है, आपको दिख रहा होगा। ऐसा ही कुछ इंटरफेस आपको वर्ड में भी दिखता है, बट फिर वही बात है कि वर्ड इसको डिस्टॉर्ट कर देगा, आप इसको अच्छे से एडिट नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे नेम में देखते हैं। आपको यहाँ पे पहले ही ऑप्शन बता देते हैं। आप यहाँ पे टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, लिंक्स ऐड कर सकते हैं, फॉर्म ऐड कर सकते हैं, इमेजेस डाल सकते हैं, अपना सिग्नेचर ऐड कर सकते हैं, कोई पर्टिकुलर चीज़ हटानी है उसको तो वाइट आउट कर सकते हैं, आप हैंड राइटिंग से कुछ एनोटेट भी कर सकते हैं, शेप्स भी ऐड कर सकते हैं और मोर फीचर में फाइंड एंड रिप्लेस वाला फीचर बहुत यूज़फुल है, आप उसे भी ट्राई कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम नेम ऑफ द स्टूडेंट पे आते हैं और यहाँ पे जैसे आपको यहाँ पे एक आउटलाइन दिख रही होगी, यहाँ पे जस्ट आपको सिंपली क्लिक करना है और आपको यहाँ पे टाइप योर टेक्स्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा। अभी टेंशन मत लीजिए, वो लाइन के अभी है, लाइन के पार नहीं जा रहा है, अभी हम उसको सही करेंगे। यहाँ पे हम अपना नाम लिख देते हैं, ये नाम हो गया। अब आपको यहाँ पे वो करना है, फिर आपको यहाँ पे एक आउटलाइन दिख रही होगी, आप इस हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। ये आपका नाम हो गया। फिर आप पेज नंबर वाले उस पर क्लिक कीजिए, आपको ये पेज नंबर एडिट करने का ऑप्शन आ गया। आप यहाँ पे पेज नंबर वन डाल सकते हैं। डेट, जैसे ही आपको ये ब्लू कलर का आउटबॉक्स दिखे, आप समझ जाइएगा कि वो उसने वेबसाइट ने उस टेक्स्ट को एडिट स्कैन कर लिया है, तो उसमें से आप इसको यूज़ करेंगे। अब डेट में हमने हम यहाँ पे डेट डाल देते हैं ज़ीरो फोर, तो ये तो हमने एडिट कर ली डेट। इसी तरह से आप अपना डिवीज़न, रूल नंबर सभी चीज़ एडिट कर सकते हैं। आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप टेक्स्ट ऐड कीजिए फिर उसको डिस्प्लेस कीजिए, या फिर आप सीधा यहाँ पे क्लिक करेंगे तो वो सीधा वहीं पे ऐड हो जाएगा। जैसे कि अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं कि आप इस चीज़ को एडिट कर पाएंगे। आप ये अंडरलाइन हटाइए, डिवीज़न ए, फिर उसके बाद रूल नंबर वाले सेक्शन पे आते हैं, अंडरलाइन हटाइए और रूल नंबर लिख दीजिए। तो ये तो हमने बेसिक देख लिया चीज़ें। अब आते हैं ऑब्जर्वेशन टेबल पे। ऑब्जर्वेशन टेबल में आपको दिख रहा होगा, अगर यही काम आप वर्ड में करते तो ये टेबल अब तक पूरी डिस्टॉर्ट हो गई होती, बट यहाँ पे आपको जस्ट सिंपली अपना जो भी डेटा है वो ऐड करना है। तो हम फटाक से इस ऑब्जर्वेशन टेबल को फिल करके आपको दिखाते हैं। तो आपने देखा कि हमने कैसे एक ऑब्जर्वेशन टेबल फिल किया। इसी तरह से हम दूसरी ऑब्जर्वेशन टेबल भी फिल करेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें कोई भी डेटा एंटर कर सकते हैं। तो अब दूसरी ऑब्जर्वेशन टेबल भी फिल कर लेते हैं। आप इस चीज़ की टेंशन बिल्कुल मत लीजिए कि ये ऑर्डर में नहीं है, मतलब एक लाइन में नहीं है। आप इसको अपने हिसाब से रीअरेंज कर सकते हैं। जैसे कि देखिए, आप जैसे चाहिए इसको वैसे अलाइन कर सकते हैं। सब एक अच्छी पोजीशन में करके एक फॉर्मल लुक दे सकते हैं अपनी pdf को। आपको बस टेक्स्ट ऐड करना है, फिर उसकी पोजीशन अपने अकॉर्डिंग आप चेंज कर सकते हैं। तो ये हमने ऑब्जर्वेशन टेबल कर लिया। और फिर उसके बाद आते हैं, आपको देखिए यहाँ पे वहाँ पे हमने पेज नंबर किया था, यहाँ पे हम पेज नंबर करते हैं पेज नंबर टू, देन यहाँ पे कर दिया पेज नंबर थ्री, ये चीज़ आप वर्ड में शायद नहीं कर पाते हैं और शायद कर भी सकते हैं। और फिर उसके बाद आ, हाँ, यहाँ पे देखिए, आपको समझ लीजिए कि आपको पूरे pdf में कोई एक लाइन, जैसे कि आप इस पेज में देखिए, यहाँ पे इंजीनियरिंग केमिस्ट्री लिखा हुआ है, इस पेज में भी लिखा है और इस पेज में भी लिखा है, बट मुझे इस इंजीनियरिंग केमिस्ट्री को हटा के अप्लाइड केमिस्ट्री करना है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, पहले सिंपली इसको सिलेक्ट करते हैं यहाँ से। ये मैंने सिलेक्ट किया इतना, मैं यहाँ को कॉपी कर लूँगा इसे। फिर हम यूज़ करेंगे फाइंड एंड रिप्लेस फीचर का। ये इसमें का सबसे बेस्ट फीचर लगा है मुझे अभी तक। फाइंड एंड रिप्लेस में आए। अब आप इसमें ये देखिए कि आपको फाइंड क्या करना है। हमें इंजीनियरिंग केमिस्ट्री फाइंड करना है, हमने यहाँ पे कंट्रोल we से पेस्ट कर दिया। फिर इंजीनियरिंग केमिस्ट्री हटा के आपको लिखना क्या है, अप्लाइड केमिस्ट्री। तो आप इंजीनियरिंग यहाँ से हटाइए, A P P L I E D, applied chemistry one. Okay, so अब आप यहाँ पे रिप्लेस ऑल कर दीजिए। अब वो अपने आप स्कैन करेगा और सारी चीज़ें सही कर देगा। अब आप जैसे कि देख सकते हैं, पहले यहाँ पे इंजीनियरिंग केमिस्ट्री था, अब अप्लाइड हो गया है। अब आपको लगेगा कि यहाँ पे नीचे कैसे डॉट्स आ रहे हैं। जब हम pdf सेव करेंगे तो सब डॉट्स अपने आप सही हो जाएंगे। ये हो गया। अब फिर हम इसे सेव करते हैं pdf को। आप यहाँ पे कोई पेज भी इंसर्ट कर सकते हैं। अगर आपको कोई पेज डिलीट करना है तो आप वो भी कर सकते हैं। तो हमारी, हमें जितना एडिट करना था हमने कर लिया। अब सेव करते हैं इस pdf को। Apply changes, your task is processing. आपको एक बात बता दें कि आप इससे एक घंटे के अंदर सिर्फ तीन pdf ही एडिट कर सकते हैं। अगर आपको ये चीज़ ज़्यादा यूज़फुल लगती है और आपको ज़्यादा यूज़ है इसका, तो आप इसका प्रो वर्जन भी परचेज़ कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे pdf edit हो गया, एकदम अच्छे से स्मूथली। यहाँ पे अप्लाइड केमिस्ट्री हो गया, यहाँ पे सारा डेटा ऐड हो गया। अब आप सिंपली यहाँ पे इसको चाहिए तो डाउनलोड करने से पहले रीनेम भी कर सकते हैं और वैसे रखना है तो वैसे भी रख सकते हैं। देन अब आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ से हमने इसको किया डाउनलोड, pdf डाउनलोड हो रहा है। अभी आप इसको डाउनलोड करने से पहले भी मर्ज, एडिट, कंप्रेस और यहाँ पे जो जो भी फीचर है आप इसी के साथ यहाँ पे यूज़ भी कर सकते हैं इसको। ये देखिए यहाँ पे हमने अप्लाइड केमिस्ट्री लिखा है, बराबर से लिखा गया है वो। पेज नंबर भी एडिट हो गया अच्छे से और सारी चीज़ें। ये हमारा pdf डाउनलोड हो गया। अभी इसे ओपन करते हैं। ये देखिए, ये है पहले का pdf, यहाँ पे कुछ नहीं है, और ये है अभी का pdf। कितने सिंपली और कितने स्मूथली यहाँ पे हमने नाम अपने ऐड कर दिए।
ये भी देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे अप्लाइड केमिस्ट्री एकदम जैसा था वैसा, एकदम स्मूथली, कोई एरर नहीं है, कोई पॉइंट्स वगैरह नहीं है। जब आप एडिट करेंगे तो वहाँ पे आपको बहुत सारे पॉइंट्स, एक्स्ट्रा चीज़ें दिखेंगी, बट सेव करते टाइम वो सब हट जाता है वहाँ से। ठीक है, तो ये हो गया pdf EDIT करने का फीचर। अब हम देखते हैं कि OCR करने का कैसे कर। अब देखते हैं OCR feature. OCR feature समझने के लिए हमने यहाँ पे एक pdf खोल के रखा है जो हमारी favourite physics book H C Verma का है। यहाँ पे फ्रिक्शन टॉपिक का pdf है चार पेजेस का। अब मान लीजिए अगर आपने कहीं से ये बुक डाउनलोड की होती, आपको वर्ड फ्रिक्शन सर्च करना है तो आप कंट्रोल एफ करेंगे और फ्रिक्शन सर्च करेंगे। बट जैसा कि आप देख सकते हैं ये स्कैन कॉपी है तो हाँ, यहाँ पे आपको फ्रिक्शन कहीं नहीं मिल रहा होगा। ठीक है, OCR PDF होता अगर तो आप फ्रिक्शन आसानी से ढूंढ पाते हैं। तो इसी pdf को कैसे OCR करेंगे देखते हैं। तो फिर से आ जाते हैं हम अपनी वेबसाइट पे। ये हमारा पुराना टास्क है, इसे डिसमिस करते हैं। ऑल टूल्स, और फिर यहाँ पे आपको दिख रहा होगा OCR जिसकी बात हमने की थी। ये आगे हम OCR पे, यहाँ पे हम अपनी अपलोड फाइल करते हैं और वही सैंपल जो एच सी वर्मा वाला मैंने अभी आपको दिखाया उसको सिलेक्ट करते हैं। ये यहाँ पे pdf ओपन हो गया है। अब अभी आपको यहाँ पे अब चाहिए तो आप बारी बारी सिर्फ एक या दो पेजेस को भी कर सकते हैं, बट आपको शायद पूरा pdf ही OCR करना होगा। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा recognise text on all pages, तो recognise text on all pages पे क्लिक कीजिए। ये थोड़ा टाइम ले सकता है बट ये इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा देगा आपको। तो थोड़ा वेट करते हैं, यहाँ पे टास्क प्रोसेस हो रहा है हमारा। तो आप देख सकते हैं हमारा डॉक्यूमेंट रेडी है। जैसा कि मैंने आपको बताया आप इसे रीनेम भी कर सकते हैं डाउनलोड करने से पहले। हमें अभी नहीं करना है, हम इसे डाउनलोड कर लेते हैं और थोड़ा वेट करते हैं। आपको इसकी लुक में कोई डिफरेंस नहीं मिलेगा, ये जैसा पहले दिखता था वैसा ही ये pdf अभी भी दिखेगा। बट फ़र्क ये है कि आप इस वाले pdf में वर्ड्स को सर्च कर पाएंगे। हम आपको दोनों pdf साथ में खोल के उसका डिफरेंस भी दिखाएंगे। तो देख सकते हैं कि हमारा pdf डाउनलोड हो गया है। चलिए ओपन करते हैं इसे। ये है OCR वाला pdf, ये है नॉर्मल pdf। तो ये हम नॉर्मल pdf में है। यहाँ पे हमने कंट्रोल F दबाया और यहाँ पे आप भी देखिए फ्रिक्शन से कोई, जबकि ये पूरा टॉपिक ही फ्रिक्शन है, बट यहाँ पे फ्रिक्शन वर्ड सर्च ही नहीं हो रहा है। और अब हम आते हैं OCR वाले pdf पे। OCR वाले pdf पे जैसे ही हमने कंट्रोल F दबाया, फ्रिक्शन, आप देखिए पेजेस में जितने जहाँ जहाँ फ्रिक्शन लिखा होगा सारे वर्ड्स आपके सामने हैं। तो ये फीचर भी आपके लिए बहुत यूज़फुल हो सकता है अपनी बुक्स को OCR बनाने के लिए। तो ये दो मेन फीचर हो गए इस वेबसाइट के। इस वेबसाइट में और भी बहुत से फीचर्स हैं जिनको आपको ज़रूर से ट्राई करना चाहिए। होप करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और ये वेबसाइट आपके लिए यूज़फुल होगी।
आपको इसके और कौन से फीचर पसंद आए हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you very much for watching this video.